आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही न्यू और यूनिक ब्रेड पार्सल की रेसिपी। आज से पहले आपने इसे ना ही बनाया होगा और ना ही खाया होगा। बहुत ही न्यू और यूनिक रेसिपी है। Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ निधि। ये ब्रेड पार्सल बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही झटपट बनके तैयार भी हो जाते हैं। अगर आपने इसे एक बार खा लिया तो आप इसका टेस्ट भूल नहीं पाओगे, इतनी टेस्टी लगती है ये रेसिपी। तो ये रेसिपी को आप पूरा देखिएगा, रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे आपके लिए ढेर सारी नई नई रेसिपी लेके आने के लिए मोटिवेशन मिलता है, तो एक लाइक करना तो बनता ही है। तो चलो फ्रेंड्स, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर सब्जियों को मैरिनेट करेंगे। इसके लिए यहाँ पर हम मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसके अंदर डालेंगे थ्री टेबलस्पून जितना ऑयल को, और इसके अंदर हम डालेंगे वन टेबलस्पून जितनी रेड कश्मीरी मिर्च को। यहाँ पे हमने रेड कश्मीरी मिर्च का यूज़ इसलिए किया है कि यहाँ पे इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा, तो हमें यहाँ पे आर्टिफिशियल कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसीलिए यहाँ पे हमें रेड कश्मीरी मिर्च का ही यूज़ करना है। आपको जितना तीखा पसंद है इसके हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हो। और वन फोर टी एस पी जितना काली मिर्च को डालेंगे, हाफ टी एस पी जितना भुना हुआ जीरा पाउडर को डालेंगे, वन टेबलस्पून जितना धनिया जीरा पाउडर डालेंगे और हाफ टी एस पी जितना काला नमक को डालेंगे और हाफ टी एस पी जितना सादा नमक को डालेंगे और हाफ टी एस पी जितना हम यहाँ पे गरम मसाला डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे बारीक चॉप किए हुए शिमला मिर्च को। मैंने यहाँ पर वन बाउल जितना लिया है, तो अभी हम इसके अंदर डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने बारीक चॉप किए हुए टमाटर लिए हैं, तो इसे भी हम यहाँ पे डाल देंगे, वन बाउल जितने हैं। चार से पाँच टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम बॉईल किए हुए कॉर्न को डालेंगे। अगर आपको यहाँ पर ज़्यादा डालना है तो आप यहाँ पर ज़्यादा भी डाल सकते हो और सब्जियाँ यहाँ पर आप अपनी मनपसंद कोई भी ले सकते हो। यहाँ पे मैंने 100 ग्राम पनीर लिया है और पनीर को भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे टू टेबलस्पून जितना दही को और आधा नींबू का जूस निचोड़ के हम डालेंगे इसके अंदर। अगर आप नींबू का जूस नहीं डालना चाहते हो तो यहाँ पे आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो वन टेबलस्पून जितना। और इसके अंदर डालेंगे डेढ़ टेबलस्पून जितना चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह पर गेहूं का आटा भी डाल सकते हो। वैसे तो इसके अंदर बेसन डाल के बनाया जाता है, लेकिन दही और बेसन को एक साथ मिक्स नहीं किया जाता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसके अंदर चावल का आटा डाला है। तो सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पर इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ देंगे।
यहाँ पे मैंने एक बाउल के अंदर मेल्टेड बटर को लिया है तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबलस्पून जितना ओरिगानो को और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम डालेंगे चिली फ्लेक्स को और थोड़े से फ्रेश धनिया पत्ती को बारीक चॉप करके लिया है तो इसे हम इसके अंदर डालेंगे और सबको यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। अक्सर हम ब्रेड के ऊपर सिंपल वाला बटर लगाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर चिली फ्लेक्स, ओरिगानो और धनिया पत्ती को मिक्स करके बटर को लगाएंगे तो यहाँ पे पार्सल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे हमने बटर को तैयार कर लिया है, तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और अभी हम तैयार करेंगे इंस्टेंट पिज़्ज़ा सॉस और मिंट मेयोनीज़ तैयार करेंगे। इसके लिए यहाँ पे एक बाउल के अंदर मैंने टोमेटो केचप लिया है और एक बाउल के अंदर मैंने लिया है मेयोनीज़ को। यहाँ पे हमने टोमेटो केचप लिया है, इसके अंदर वन टेबलस्पून जितनी रेड कश्मीरी मिर्च को डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम ओरिगानो को डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना यहाँ पर हम चिली फ्लेक्स को डालेंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो इसके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हो। मिंट मेयोनीज़ बनाने के लिए यहाँ पे हमें मेयोनीज़ के अंदर ग्रीन चटनी को डालना है। यहाँ पे हम धनिया पुदीने की नॉर्मल जो चटनी बनाते हैं वही वाली चटनी यहाँ पे मैंने बना के तैयार की है। तो इसके अंदर वन टेबलस्पून जितनी हम डालेंगे और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमारा मिंट मेयोनीज़ बन के तैयार हो चुका है और यहाँ पे हमारा इंस्टेंट पिज़्ज़ा सॉस भी बन के तैयार है। तो यहाँ पे हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और अभी हम गैस के ऊपर एक पैन को चढ़ाएंगे और इसके अंदर डालेंगे ऑयल को। टू टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे ऑयल को डालेंगे और इस तरह से हम ऑयल को फैला देंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू हाई रखेंगे और यहाँ पे हमने सब्जियाँ और पनीर को मैरिनेट करके तैयार किया है, इसे हम इसके अंदर डाल देंगे। इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट तक पका लेंगे। यहाँ पे हमें सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है, क्रंची ही रखना है। एक मिनट के बाद यहाँ पर हम गैस ऑफ कर लेंगे और इसे अभी हम साइड में रख देंगे। और गैस के ऊपर अभी हम एक कढ़ाई रखेंगे और इसके अंदर मैंने यहाँ पे एक रिंग रखी है और इसके अंदर हम नमक को डालेंगे। यहाँ पर आपको नमक का कलर थोड़ा चेंज लगेगा क्योंकि अक्सर मैं यही नमक को बार-बार यूज़ करती हूँ बेकिंग के लिए, इसीलिए इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है। तो अभी हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे प्री हीट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक ब्रेड ली है और ब्रेड को यहाँ पे हम बेलन की सहायता से बेल देंगे। यहाँ पे मैंने मैदे वाली ब्रेड का ही यूज़ किया है। यहाँ पर आप गेहूँ वाली ब्रेड का यूज़ मत कीजिएगा, नहीं तो आप अच्छे से इसे बेल नहीं पाओगे। और यहाँ पे हमें फ्रेश वाली ब्रेड का ही यूज़ करना है, तो ही आप यहाँ पे अच्छे से इसे इस तरह से फोल्ड कर पाओगे। यहाँ पे हमें ब्रेड को इस तरह से फोल्ड करना है और इसके अंदर अभी हमें स्टफिंग को स्टफ करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बटर को लगाएंगे, जो हमने चिली फ्लेक्स, ओरेगानो और धनिया पत्ती को डाल के जो बटर को तैयार किया था वही बटर को यहाँ पे हम लगाएंगे।
बटर को अच्छे से स्प्रेड करने के बाद हम इसके ऊपर लगाएंगे मिंट मेयोनीज़ को। यहाँ पे हमें हाफ टीएसपी जितना लेना है और इस तरह से बीच में ही हमें इसे लगाना है। और जो हमने पिज़्ज़ा सॉस तैयार किया था वो पिज़्ज़ा सॉस को भी हम यहाँ पे इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। अभी हम यहाँ पे सब्जियाँ और पनीर को इस तरह से रख देंगे। यहाँ पे हमें लंबाई में ही इसे रखना है। अभी हम यहाँ पे इसके ऊपर चीज़ को डालेंगे। यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ का यूज़ किया है। अगर आप यहाँ पर चाहो तो प्रोसेस चीज़ का भी यूज़ कर सकते हो और चीज़ स्लाइस में आता है इसका भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे चीज़ स्लाइस में यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे छोटी-छोटी ये पट्टियाँ कट करके इसके ऊपर आप रख सकते हो और आप बिना चीज़ वाला बनाना चाहते हो तो भी आप बना सकते हो। इस तरह से हम इसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम टूथपिक को लगाएंगे। अगर आपके पास टूथपिक नहीं है तो आप यहाँ पे इसे कैसे सील करोगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। अभी हम ब्रश की मदद से यहाँ पे इसके ऊपर बटर को लगा देंगे, जिससे ये बेक हो जाने के बाद ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी लगेगा। यहाँ पे हमारा एक पार्सल बन के तैयार हो चुका है। तो अभी मैं आपको दूसरा भी पार्सल बना के दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने ब्रेड लिया और ब्रेड को बेलन की सहायता से हम बेल देंगे, बटर को स्प्रेड करेंगे, मिंट मेयोनीज को लगाएंगे, इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस को लगाएंगे और यहाँ पे हम सब्जियों को इस तरह से रख देंगे। और इसके ऊपर यहाँ पे मैंने चीज़ स्लाइस को रखा है और इसे जॉइंट करने के लिए यहाँ पे मैंने मिंट मेयोनीज जो बनाया था इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और इसे प्रेस करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से चिपक जाएगा और इसके ऊपर हम यहाँ पे बटर को स्प्रेड कर देंगे। इसी तरह से हम सभी पार्सल को बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हमने पार्सल को बना के तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे हम एक स्टील की प्लेट लेंगे और इसे हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। यहाँ पे हमें अच्छे से ऑयल से इसे ग्रीस कर लेना है और इसके ऊपर यहाँ पे हम एक एक पार्सल को इस तरह से सेट कर लेंगे। एक प्लेट के अंदर जितने पार्सल समा सके इतने ही पार्सल यहाँ पे हम रखेंगे। कढ़ाई भी हमारी यहाँ पे प्रीहीट हो चुकी है तो इसके अंदर ये प्लेट को हम रख देंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू हाई कर देंगे और इसे 10 से 15 मिनट तक बेक करने के लिए रखेंगे। बेकिंग का समय आगे पीछे हो सकता है, गैस की फ्लेम और कढ़ाई के ऊपर भी डिपेंड होता है। तो अभी हम इसे ढक के बेक करने के लिए रख देंगे। ये पार्सल को आप तवे के ऊपर भी बना सकते हो। इसके ऊपर ऑयल या बटर आपको जो अच्छा लगे वो यहाँ पे लगा दीजिए और इसके ऊपर आप पार्सल को रख दीजिए और इसे हम ढक के दो से तीन मिनट तक बेक करेंगे। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे ही हम इसे बेक करेंगे। तवे के ऊपर इसे बेक करोगे तो ये फटाफट से बेक हो जाता है, लेकिन नीचे से ही ये क्रिस्पी रहता है। अगर आपको ऊपर से भी इसे क्रिस्पी करना है तो आपको यहाँ पे कढ़ाई के अंदर ही इसे बेक करना रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से ये क्रिस्पी हो चुके हैं, ऊपर से भी एकदम क्रिस्पी है और नीचे से भी एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं। तो ये प्लेट को अभी हम बाहर निकाल देंगे।
तवे के ऊपर जो हमने पार्सल को बेक करने के लिए रखा था वो भी बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अभी हम यहाँ पे गैस को ऑफ कर देंगे। यहाँ पे हमारे super tasty delicious bread parcel बनके तैयार हो चुके हैं। इसे देखकर तो सबके मुंह में पानी आ गया होगा, लेकिन इसे खाने के लिए आपको बनाना तो पड़ेगा। तो क्या सोच रहे हो, फटाफट से जाइए किचन में और बनाइए ब्रेड पार्सल को। और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपके ब्रेड पार्सल कैसे बने। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की नई नई रेसिपी को देखने के लिए मेरी चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।